नमस्कार दोस्तों दोस्तों tata technologies इसके क्वार्टर टू के नंबर्स आ चुके हैं दोस्तों, और इससे पहले मैंने अडानी पावर, जी हाँ अडानी पावर के ऊपर एक ऑलरेडी वीडियो बना दिया है दोस्तों। क्वार्टर टू के नंबर, अडानी पावर के नंबर थोड़े से कमज़ोर आए हैं। जे एस डब्ल्यू इंफ्रा इसके नंबर्स आ चुके हैं, उसकी बजाय मुझे लगा कि मुझे टाटा टेक्नोलॉजी के ऊपर बनाना चाहिए। जे एस डब्ल्यू इंफ्रा के जो रिजल्ट आए हैं वो नो डाउट हर बार की तरह इस बार भी काफ़ी अच्छे आए हैं, और जब स्टॉक ऑलरेडी तक टूट चुका और आपके नंबर अच्छे आए हो, इसका मतलब ये रहता है कि आपको तेज़ी के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। अब बात कर लेते हैं tata technologies की, और देखिए एक डर ये है कि थाउजेंड रुपीज़ के नीचे tata technologies क्या हुआ है, क्लोज हुआ है, और एक बड़ी तेज़ी के बाद वापस इतनी भयानक गिरावट दिखाना it's not good at all. तो देखते हैं tata technologies के एक्चुअल नंबर कैसे हैं। देखिए यहाँ पे जो नंबर आपको शो किए जा रहे हैं वो करोड़्स में हैं, ओके, तो ज़्यादा परेशानी यहाँ पे होनी नहीं चाहिए। अब एक एक करके चर्चा करते हैं। सबसे पहले क्या है, revenue from operation. Revenue from operation यहाँ पे आप पाएंगे 1296 करोड़ रुपीस है, जो एक साल पहले 1269 करोड़ थी। यानी आप यहाँ पाएंगे कि ईयर ऑन ईयर बेसिस पे यहाँ पर गिरावट बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन जंप भी बहुत ज़्यादा नहीं है, जैसा था लगभग उसी प्रकार की जंप है। यहाँ पर अदर इनकम देखेंगे 16 करोड़ रुपए की है, जो एक साल पहले 29.85 करोड़ की थी। आपकी टोटल इनकम कितनी निकल के आई है, 1312 करोड़ रुपीस, जो एक साल पहले twelve thirty nine, twelve nine nine almost 1300 crore थी। यानी आप जहां एक साल पहले थे ना, आज भी वहीं खड़े हुए हैं। अच्छी बात क्या है, आपके स्टॉक प्राइस भी कहीं नहीं गए हैं, मतलब स्टॉक प्राइस ने ना आपको बहुत निगेटिव दिया है ना बहुत ज़्यादा पॉजिटिव दिया है, ओके। तो इस चीज़ को स्टॉक प्राइस, मैं ये कहूँगा कि at least revenue front point of view से आप देखेंगे तो ना कोई बहुत ज़्यादा डैमेज है ना बहुत ज़्यादा गिरावट है। अब परचेज ऑफ टेक्नोलॉजी सॉल्यूशंस दो सौ तीस दशमलव नौ पाँच करोड़ है, एक साल पहले दो सौ चौदह करोड़ थी, ऑलमोस्ट सेम है दोस्तों। आउटसोर्सिंग कंसल्टेंसी चार्जेस एक सौ एक दशमलव चार आठ करोड़ है, जो एक साल पहले वन थर्टी नाइन करोड़ थी। यानी यहाँ काफ़ी पैसे, लगभग अड़तीस करोड़ रुपए आपने यहाँ बचाए हुए हैं, यहाँ पंद्रह करोड़ के आसपास आपने लॉस किए हैं। एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंस कितना रहा है, छः सौ नौ करोड़, जो एक साल पहले फाइव नाइन्टी फोर करोड़ था। देखिए एक साल बाद बढ़ी है, लेकिन ऐसी नहीं बढ़ी है जो बहुत ज़्यादा डरा दे। अब यहाँ पे सबसे बड़ा खर्चा अन्य क्या है, अदर एक्सपेंसेस का एक सौ उन्नीस करोड़, जो एक साल पहले एक सौ छः करोड़ थे। आपका टोटल एक्सपेंस क्या निकल के आया है, आपका टोटल एक्सपेंस आया है थाउजेंड नाइन्टी फाइव करोड़ रुपीज़, जो एक साल पहले थाउजेंड एटी फाइव करोड़ था। और आपका प्रॉफिट बिफोर टैक्स आया है दो सौ सत्रह करोड़ रुपए का, ओके, जो एक साल पहले दो सौ तेरह करोड़ थी, एक क्वार्टर पहले दो सौ उन्नीस करोड़। और, और टैक्स एक्सपेंस के बाद प्रॉफिट आफ्टर टैक्स के बजाय हम सीधा चलते हैं कहाँ पे, नेट प्रॉफिट में। आपका जो नेट प्रॉफिट यहाँ पे निकल के आता है, वन मिनट, हमारा ये रहा, जी हाँ, यहाँ पर total comprehensive income net tax आप देखेंगे तो यहाँ पर आपका 230 करोड़ का आया है, ओके। और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स आप कितना है, माफ़ कीजिएगा, यहाँ पे एक सत्तावन करोड़ का टैक्स के बाद एक साल पहले ये 160 करोड़ था, ठीक है। तो ये तमाम प्रकार की चीज़ें। और अदर इनकम लॉस और पॉजिटिव अगर आप देखोगे तो यहाँ पर जो है ना item that will classify profit और लॉस, तो यहाँ 73 करोड़ रुपीज़ का आपको आप कह सकते हैं इनकम आई है, जो एक साल पहले 6 करोड़ की लॉस थी। और यही कारण है कि आप जो टोटल इनकम जो आई है नेट टैक्स वो 230 करोड़ रुपये हो जाती है, ठीक है, जो एक साल पहले एक सौ तिरपन करोड़ थी। तो ये आइटम क्लास रिसाइकल रिक्लासीफाइड के कारण आपको 73 करोड़ रुपीज़ का पॉजिटिव हो रहा है। हाँ, बाजार का अब शेयर प्राइस कहीं नहीं गया है, तो ये चीज़ थोड़ी सी मैं कहूँगा निगेटिव तो नहीं, क्योंकि ऑलरेडी स्टॉक भी कहीं नहीं गया हुआ है। आपका E P S three rupees eighty seven पैसा है, जो एक साल पहले थ्री रुपीज़ नाइन्टी सेवन पैसा था, ओके। तो ये इस प्रकार की चीज़ें हैं दोस्तों। और मैं बता दूं आपको, आपका शेयर प्राइस कहीं नहीं गया है, तो इसका असर क्या होगा मंडे कल, ये कह पाना ना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। हाँ, थाउजेंड के नीचे आपने क्लोजिंग दी है तो इससे और नीचे जाना मुझे थोड़ा टफ लगता है, मेरे चांसेस अपसाइड के मुझे थोड़े ज़्यादा लगते हुए हैं। लेकिन भाई जिस प्रकार माहौल चल रहा है ना बाज़ार का, कुछ भी कहना थोड़ा सा मैं कहूँगा मुश्किल ज़रूर है। यहाँ पर अगर हम देखें क्या कोई सेगमेंट वाइज नंबर है, जी हाँ, सेगमेंट वाइज भी यहाँ नंबर है। सबसे पहला सेगमेंट में नंबर आता है सर्विस सेगमेंट का, कितना आया है, आपने 1005 करोड़ कमाया है, जो एक साल पहले टू नाइन नाइन्टी फाइव करोड़ कमाया था। टेक्नोलॉजी सोल्यूशन सेगमेंट से आपने टू नाइन्टी वन करोड़ रुपीज़ कमाया इस बार, जो एक साल पहले टू सेवेंटी थ्री करोड़ था। अब सेगमेंट रिजल्ट देख लीजिए, ये रेवेन्यू है ना, रिजल्ट नहीं, ये दोनों रेवेन्यू है। आपने 324 करोड़ कमाए हैं, जहां पर यहाँ पे एक साल पहले 297 करोड़ था, यानी थोड़े बहुत मार्जिन सर्विस सेगमेंट में थोड़े बढ़ते दिखाई दे रहे हैं। और जहां टेक्नोलॉजी सोल्यूशन में आपने ने इस बार मात्र बावन करोड़ रुपए कमाए, जो एक साल पहले 45 करोड़ थे। आपने यहाँ रेवेन्यू आपने ज़्यादा जनरेट किया है, लेकिन मुझे उस प्रकार की आपको जंप यहाँ पे देखने को नहीं मिल रही है। तो मोर और लेस आप कह सकते हैं ये एक फ्लैट नंबर है, यहाँ पे कहीं भी कोई भी निगेटिविटी मुझे नहीं दिखती और कहीं भी पॉजिटिविटी नहीं दिखती। और आप देखें, इस कारण मैं ये कहूँगा कि भाई अब ना यहाँ से कुछ नंबर अप आने चाहिए। और tata technologies की उम्मीदें बहुत ज़्यादा हैं, बहुत ज़्यादा चला हुआ है। आप कह सकते हैं जो आईपीओ के बाद जो लिस्टिंग हुई उसके बाद ऊपरी स्तर से गिरावट हो चुकी है स्टॉक में बहुत ज़्यादा। तो मुझे ये नहीं लगता कि कोई ड्रास्टिक यहाँ पे क्रैश होना चाहिए, लेकिन हाँ मैं ये भी नहीं मानता कि ये नंबर कोई बहुत ज़्यादा रॉकेट वाले, यानी जो एक कंसोलिडेशन का बड़ा लंबा समय चल रहा है वो आगे भी यहाँ पर आपको जारी होता हुआ दिखाई देगा। आपकी क्या राय है इस, इस, इस रिजल्ट को लेकर के comment बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। यहाँ तक जुड़े रहे, बहुत बहुत धन्यवाद। ये सूर्यकांत है, जय हिंद।